नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का pathfinder पर। यूरोप की सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था Germany ने भारत को अप्रोच किया है कि हमें हेल्प कीजिए, हम लोग china पर अपनी निर्भरता को, अपनी डिपेंडेंसीज को कम करना चाहते हैं। आप लोग यहां पे देख पाएंगे ये वाला जो स्टेटमेंट है ये कल ही सामने आया है। Germany के जो इकोनॉमी मिनिस्टर हैं वो भारत के दौरे पर आए हुए हैं and he has said this that Germany cannot decouple from China but similar to India we also want to diversify. यहां पर भी आप देख पाएंगे he has said we cannot decouple from China, लेकिन हम लोग हमारी डिपेंडेंसी को china से कम करना चाहते हैं और हम लोग हमारे ट्रेडिंग पार्टनर्स को डाइवर्सिफाई करना चाहते हैं। ये अपने आप में काफी बड़ा स्टेटमेंट है because Germany जो है वो china का पिछले 6 से 7 सालों से सबसे बड़ा ट्रेडिंग पार्टनर है और जो इनके द्वारा स्टेटमेंट दिया गया है अगर उसको देखेंगे, so he has said Germany wants to intensify the relationship with India in order to counter Chinese influence and lessen the supply dependencies. ये स्टेटमेंट Germany के इकोनॉमिक मिनिस्टर रॉबर्ट हेबेक के द्वारा दिया गया है। इसी चीज के बारे में बात करेंगे कि आखिरकार Germany china से अपने आप को डीकपल जो है वो धीरे धीरे क्यों करने की कोशिश कर रहा है, उसके साथ डाइवर्सिफाई करने की कोशिश क्यों कर रहा है, एंड ऑल्सो इस पूरी चीज में India को Germany के द्वारा क्यों चुना गया है, क्यों प्रेफर किया गया है, उसको भी समझा जाएगा। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है Anirudh. यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं तो यहां पर दिए गए Telegram Channel के माध्यम से ऐसा कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों बताना चाहूंगा कि अब से एक हफ्ते बाद 1 अगस्त से आपका जो नया उड़ान बैच है वो शुरू होने वाला है। अगर आपने इसमें एनरोल नहीं किया है जल्दी से जाइए एनरोल कर लीजिए। इसमें हम लोग आपकी संपूर्ण यूपीएससी सिविल सेवा परीक्षा की तैयारी को करवा रहे हैं for both prelims and mains, और साथ में टेस्ट सीरीज भी अवेलेबल करवाई जा रही है। ये पूरा का पूरा जो कोर्स है this is made to you available in only and only 8000 rupees, जो कि India का सबसे अफोर्डेबल कोर्स भी कहा जाता है। और इसी कोर्स में मैं आपके लिए लेने वाला हूं geography and science and tech, और इसमें अगर आपने एनरोल नहीं किया है जल्दी से एनरोल कीजिए because 25 जुलाई को यानी कि आज से 2 दिन के बाद इस कोर्स का जो दाम है वो बढ़ने वाला है। एनरोल करते time you can use my coupon code ANIUPSC so that आपको यहाँ पे मैक्सिमम डिस्काउंट्स अवेलेबल हो सकें। ऑल्सो दोस्तों हमने ऑप्शनल्स भी अनाउंस कर दिए हैं, केवल एक नहीं बल्कि 4 ऑप्शनल्स को अनाउंस किया गया है। Political science, geography, history and anthropology के ऑप्शनल्स को अनाउंस कर दिया है। आप चाहें तो इनको सेपरेटली परचेज कर सकते हैं और चाहें तो इनको जीएस के साथ एक कॉम्बो में भी परचेज कर सकते हैं। सेपरेट कॉम्बो ऑप्शनल का जो दाम है वो केवल 8000 है और जो कॉम्बो का दाम है वो केवल 15,000 रुपए रखा गया है। Again which makes it the most affordable UPSC course in the entire India. तो अगर आपने अभी भी एनरोल नहीं किया है, do not think, do not waste your time, जल्दी से जाइए इस कोर्स में एनरोल कर लीजिए। ऑल राइट, सो Germany के दो इंपॉर्टेंट मिनिस्टर्स हैं जो कि भारत के दौरे पर आए हुए हैं। एक हैं Germany के इकोनॉमी मिनिस्टर जो कि वहां के वाइस चांसलर भी कहलाए जाते हैं, और दूसरे जो कि Germany के लेबर मिनिस्टर हैं जिनका नाम है हुबर्टस हेल, वो भी भारत के दौरे पर आए हुए हैं। नाउ यहाँ पे क्या क्या स्टेटमेंट्स उनके द्वारा दिए गए हैं। They have said कि आने वाले टाइम में, जो आने वाला जो टाइम होने वाला है ग्लोबल ट्रेड के लिए, उसमें china और USA will continue to be the major heavy weights in trade policy in the future. That is precisely why it is imperative कि Germany एंड यूरोप जो है वो नए नए पार्टनर्स को यहाँ पे ढूंढना शुरू कर दे। और यहीं पर उन्होंने कहा है कि India is a counterweight to China and an important player in the Indo Pacific, और हम लोग India के साथ अपनी रिलेशनशिप को अब इंप्रूव करना चाहते हैं। ये काफी सरप्राइजिंग है because पिछले 7 ईयर से कंटिन्यूसली जो china और Germany का व्यापार है वो बहुत ही ज्यादा बड़े लेवल पे चल रहा था और Germany का सबसे इंपॉर्टेंट जो ट्रेडिंग पार्टनर है वो china ही माना जाता है। लेकिन Germany का ये मानना है कि हम लोग हमारी गलती का एहसास कर चुके हैं, because पहले हमने हमारी फॉसिल फ्यूल्स की नीड्स के लिए केवल एक ही प्लेयर पे डिपेंडेंसी बनाई थी, वो था रशिया। लेकिन जब पिछले साल रशिया यूक्रेन में टेंशन्स शुरू हुई, हमें तब जाके रियलाइज हुआ कि हम लोग एक सिंगल प्लेयर के ऊपर डिपेंडेंसी नहीं रख सकते हैं। इन्होंने कहा we simply cannot afford to do a second time what we had to do as a result of the Russian war of aggression, namely spending over 200 billion euros across the whole of society to free ourselves from a dependency. Because आपको मालूम होगा कि Germany में आने वाला जो मैक्सिमम फॉसिल फ्यूल्स था इंक्लूडिंग गैस, वो सारा का सारा रशिया से आता था, लेकिन उसको कट डाउन कर दिया गया था, जिसकी वजह से Germany को काफी बड़ा नुकसान झेलना पड़ा था। और इसीलिए they are now thinking कि हम लोग सेम गलती china के साथ नहीं करना चाहते हैं, हम लोग सिंगल प्लेयर के ऊपर इकोनॉमिकली डिपेंडेंट नहीं होना चाहते हैं, और इसीलिए हम लोग अब India के साथ अपनी एंगेजमेंट को बढ़ाना चाहते हैं। अब एग्जैक्टली Germany India से चाहता क्या है? सो Germany ने कहा है कि देखिए हम लोग china से डीकपल तो नहीं हो सकते हैं, मतलब कि कंप्लीटली अलग होना ऑलमोस्ट इम्पॉसिबल है, because दोनों की जो इकोनॉमीज हैं वो हाईली इंटरट्वाइंड है। लेकिन हम लोग डाइवर्सिफाई करना चाहते हैं, डी रिस्क करना चाहते हैं, जिसमें कि India हमारी हेल्प कर सकता है। यहां पर आप देखिए he has said कि हमारी जो पार्टनरशिप है china के साथ ये काफी कॉम्प्लिकेटेड है। China is our biggest trading partner. So बहुत सारी कंपनीज हैं Germany की, यूरोपियन कंपनीज हैं जिन्होंने अपने आप को china में निवेश किया हुआ है, और china एक बहुत बड़ी मार्केट भी है। लेकिन हम लोग china को कंप्लीटली साइडलाइन नहीं करना चाहते, धीरे धीरे हम लोग डी रिस्किंग और डाइवर्सिफिकेशन करना चाहते हैं, जिसमें कि हम लोग डाइवर्सिफिकेशन में India के साथ अपनी एंगेजमेंट को सिग्निफिकेंटली बढ़ाना चाहते हैं। ऑब्वियसली ये पूरा का पूरा जब ये चीज सामने आई थी तो china के द्वारा इसकी बहुत आलोचना करी गई थी। China criticised German call for reducing dependency on Chinese products and China ने कहा था कि ये प्रोटेक्शनिस्ट टेंडेंसीज हैं जो कि germany के द्वारा फॉलो करी जा रही हैं। लेकिन germany जो यहाँ पे India से मांग रहा है तो उसमें germany बदले में India को क्या दे रहा है? देखिए, रिसेंटली germany और India के बीच में जो डिफेंस टाइज हैं वो काफी ज्यादा बेहतर हुए हैं। रिसेंटली अगर आपने देखा होगा, पिछले ही महीने की बात है, तो germany के डिफेंस मिनिस्टर भारत के दौरे पर आए थे और उस टाइम पे एक मेजर सबमरीन डील को यहाँ पे अंजाम दिया गया था, जिसमें 42,000 करोड़ की डील को साइन फाइनली कर दिया गया था। लेकिन साथ ही में germany ने यह भी कहा है कि हम लोग इस पूरे के पूरे मामले में India को एम्प्लॉयमेंट अपॉर्चुनिटीज भी ऑफर करेंगे सो that वो यूरोप में आके, germany में आकर के रोजगार ले सकें। इनफैक्ट यहाँ पर जो germany के लेबर मिनिस्टर हैं, he has said कि they will sign a deal to expand a program which places nurses from Kerala with German employers. इस चीज को लेकर भी आप देख सकते हैं डेवलपमेंट जो है वो सामने आ चुकी है कि केरला में become the first state to join hands with Germany for employment. और ये भी germany इसलिए कर रहा है कि दोनों देशों के लिए फायदा हो सके, कि हम लोग इंडियन इकोनॉमी के साथ एंगेज कर सकें और इंडियंस जो हैं उनको वहां पे एम्प्लॉयमेंट मिल सके। सवाल ये आता है कि germany India को ही रीच आउट क्यों कर रहा है? इसके पीछे मल्टीपल रीजंस हैं। देखिए, कहा जा रहा है कि India की जो इकोनॉमिक ग्रोथ है वो अनप्रेसिडेंटेड है और ये भी कहा जा रहा है कि India बहुत ही जल्द germany को ओवरटेक करके फोर्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी बन जाएगा, या तो पॉसिबली इसी साल के अंत तक या फिर अगले साल की शुरुआत तक ये होना ऑलमोस्ट तय है। पिछले साल आपको मालूम होगा India ने यूके को सरपास किया था फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी बनने के लिए, और अब germany को लग रहा है कि अगर वो हमें सरपास कर देंगे तो उनके साथ हमारा एंगेजमेंट करना काफी रेलेवेंट और इंपॉर्टेंट बन जाता है। सेकेंडली, India जो कि फिलहाल वर्ल्ड का हाईएस्ट पॉपुलेशन वाला देश है, उसकी सबसे खास बात यह है कि सबसे ज्यादा जो यंग पॉपुलेशन है वो भी India के ही पास है। बल्कि यह भी कहा जाता है कि India will be the youngest nation until 2070, मतलब कि जो हमारी एवरेज एज होने वाली है सभी डेवलपिंग कंट्रीज में वो सबसे ज्यादा कम होने वाली है, जिसकी वजह से India के पास एक बहुत ही शानदार डेमोग्राफिक डिविडेंड है। वहीं यूरोप के पास क्या है कि Germany is facing a shortage of skilled workers, बल्कि 2022 में कहा गया था कि germany में ऑलमोस्ट 1.74 मिलियन वेकेंट पोजीशंस हैं थ्रू आउट germany, और इसीलिए वो लोग इंडियंस को इनवाइट करने में काफी ज्यादा इंटरेस्टेड हैं। तो ये कुछ कुछ कारण है जिसकी वजह से germany फॉर now India की तरफ अप्रोच कर रही है china से अपने आप को डाइवर्सिफाई और डी रिस्क करने के लिए। लेकिन जो भी है, एक बात हमें मानना पड़ेगा, फॉर what ever reasons, भले वो India की बड़ी मार्केट है, भले वो India की जियो स्ट्रेटेजिक लोकेशन है। भले ये कंट्रीज china को काउंटर करने के लिए आ रही हैं, ये अल्टीमेट India के ही फायदे में है कि बहुत सारी वेस्टर्न कंट्रीज हैं जो कि फिलहाल India के साथ एक बड़े पैमाने पे, एक बड़े स्केल पे एंगेज करने के लिए रेडी हो चुकी हैं। दोस्तों, आपकी इस पूरी चीज को लेकर क्या राय है हमें डेफिनेटली बताइए कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले बताना चाहूंगा कि आपको समुद्र मंथन में जरूर अपीयर होना है। ये अब से कुछ ही घंटों में होने वाला है, जिसमें आपको यूपीएससी लेवल का क्वेश्चंस दिए जाएंगे। 30 मिनट्स का ये टेस्ट है जिसमें आपको 25 MCQs जाकर के अटेम्प्ट करने हैं। ऑल्सो अगर आपने हमारी पर्सपेक्टिव सीरीज को चेकआउट नहीं किया है, अभी जाइए चेकआउट कीजिए। अपनी यूपीएससी से जुड़ी हुई अलग अलग डाउट्स को यहाँ पे आप सॉल्व कर सकते हैं। Thank you so much for listening. Stay tuned and stay safe.